Hey guys, welcome back to the Bodhi Tree where enlightenment is guaranteed. In this video we are going to see कि डी डे पे एक्चुअली जब एग्जाम सेंटर में जा, जाते हो तुम लोग तो क्या क्या होता है। तो ये वीडियो क्यों इंपॉर्टेंट है, because many people might be writing the CET और कोई भी एग्जाम, कॉम्पिटिटिव एग्जाम या MBA entrance exam for the first time, और वो सीईटी है। ऑलराइट, मे बी सीईटी उनके लिए फर्स्ट एग्जाम है। तो एक एंजाइटी रहता है, एक डर रहता है, खौफ रहता है कि एग्जैक्टली क्या होने वाला है वहां पे, क्या होता है एग्जाम सेंटर में, ठीक है। तो वो डर हटाने के लिए ये वीडियो है। कुछ भी डाउट्स रह गए तो as usual ask them in the comment section below. कुछ ना अपन ट्रिक्स, एक छोटी छोटी टिप्स और ट्रिक्स भी मैं बताने वाला हूं कि पिछले कुछ सालों से क्या हो रहा है सीईटी के एग्जाम सेंटर्स में और तुमने कैसे फिर वो टैकल करना चाहिए। Alright, what you should do to overcome that, maybe कुछ प्रॉब्लम रहेगा या उसका कुछ सोल्यूशन क्या हो सकता है, तो वो भी डिस्कस करेंगे। जैसे सबसे पहले ही एडमिट कार्ड। ऑलराइट, तो एडमिट कार्ड क्यों डाला है मैंने यहाँ पे? Alright, there are two reasons. एक, बिना एडमिट कार्ड के तो वो भगाई देते ऑब्वियसली, तो you have to carry the admit card. Admit card लेके ही जाना है तुम्हें, कोई ऑप्शन नहीं। कलर्ड में लेके जाओ, ब्लैक एंड व्हाइट जनरली वो उससे फर्क नहीं पड़ता है, बट सेफ साइड कलर्ड लेके जाओ। कुछ कुछ सेंटर्स पागल हो सकते, अरे कलर्ड नहीं लाया तुमने, कलर्ड लेके आओ, ठीक है। तो तुम्हारे एग्जाम का स्टार्ट में ही पैनिक नहीं होना चाहिए हमने, तो इसलिए it's better you bring the coloured print out, ठीक है। वो एक हो गया। दूसरा, अभी क्या है ये दूसरा, ये टिप ध्यान, ध्यान में रखो, one of our students only suggested, क्योंकि मतलब, अ, उन्होंने मे बी, अ, प्रॉब्लम फेस की है या जो भी है, ऑलराइट। और मैंने भी देखा था कि ये कोई, अ, एग्जाम, पर्टिकुलर एग्जाम सेंटर में मेजोरिटी इसमें नहीं होगा वैसे, but there will be a few exam centres where what happens is कि वो लोग बोलते हैं कि हम लोग सिर्फ दो ही रफ शीट्स देंगे। अब दो रफ शीट्स में तुम 200 क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करने वाले हो ऑब्वियसली, बट वो बोलते नहीं हमको वैसे ही बोला है, हमारे पास दो ही रफ शीट है तो हम लोग दो ही रफ शीट देंगे। तो ऐसे टाइम पे तुम पैनिक होते हो, अभी दो रफ शीट छोटा छोटा बनाओगे, अ, कुछ चीजें मन में कैलकुलेट करोगे, उसमें आदत नहीं मन में कैलकुलेट करने की, गलतियां करोगे। तो एडमिट कार्ड की तुम क्या करो कि तीन चार प्रिंट आउट्स लेके जाओ, ठीक है, तीन चार प्रिंट आउट ज्यादा लेके जाने, ज्यादा लेके जाओ, ऑलराइट। क्या क्यों लेके जाना है, क्योंकि बैक साइड पे फिर एक ना जो ब्लैंक शीट रहेगी ना, then use that as your rough sheet. Alright, I hope that is clear. Alright, क्यों लेके जाने अपने को मल्टीपल एडमिट कार्ड्स, क्योंकि कभी-कभी रफ शीट्स कम देते, that is one. अ, दूसरा और रफ शीट के प्रॉब्लम के लिए क्या है कि और एक स्टूडेंट ने ही सोल्यूशन दिया कि पेंसिल से सॉल्व करता था वो स्टूडेंट, पेंसिल इरेजर लेके गया था, पेंसिल से सॉल्व करता था, फटाफट फटाफट इरेज करता था, बट उसमें क्या एक लिमिट आएगा, एक लिमिट के बाद वो पेज ना फट जाए, इसलिए ये भी करो और ये भी करो, करना है तो आदत डाल दो, ऑलराइट, कि पेंसिल से मैं सॉल्व करूंगा, इरेजर यूज करूंगा, वैसे whatever you are comfortable with, but make sure कि एडमिट कार्ड लेके जा रहे हो एंड ज्यादा लेके जाओ ताकि तुमको रफ शीट का इशू ना हो।
Make sure you reach the centre on time. Ideally क्या होता है, जैसे मेरे साथ क्या हो गया कि मेरा 9 बजे एग्जाम था पिछले साल और वो लोग बोलते कि 7:30 को तुमने आना चाहिए, तो मैं तो नहीं गया 7:30 को, ठीक है। अ, मैं रफली मतलब तुम लोगों ने जाना चाहिए, मेरा मतलब इस पे कुछ डिपेंड नहीं हो रहा है, मेरा हो गया है जेबी से, तुम लोग को जाना है जेबी में तो फॉलो करो। रीजन भी क्यों, क्योंकि कुछ कुछ सेंटर्स वापस से जैसे मैंने बोला पागल होते हैं, नहीं अरे एडमिट कार्ड में लिखा है ना 7:30, तू कैसे आया 7:35 को, नहीं हम लोग नहीं अलाउ करेंगे। This is known कि ऐसे होता है और हर साल होता है, ऐसे कुछ ना कुछ एग्जाम सेंटर्स नोटोरियस होते ही कि ये सब करते ही है, तो वैसे ना हो प्रॉब्लम, इसलिए make sure you reach on time, ठीक है। मैं गया था कुछ रफली अराउंड 8 ए एम को, मेरे सेंटर पे मेरे, मेरे को ले लिया था उन्होंने, ऐसे कुछ प्रॉब्लम नहीं दिया। बट there were people की मतलब सवा आठ को मैंने देखा, मैं वहां पे पहुंच गया था तो मेरा कुछ एडमिट कार्ड में उनको नहीं ये करो वो फोटो ऐसा वैसा, तो मैं 5-10 मिनट बाहर ही था, वो अटैच कर रहा था जो भी कर रहा था। तो सवा आठ को जो बच्चे हैं ना उनको लिया नहीं उन्होंने, पता नहीं मतलब मेरे को ले रहे थे अंदर, पर सवा आठ के बाद अलाउ नहीं, नहीं, नहीं ऐसे कैसे ऐसे कैसे। तो बहुत बेग करने के बाद एक हाथ मतलब कुछ कुछ बच्चे कैसे रहते फिर नहीं आ सकते, निकल जाते, वो जो जिनको फोर्सफुली एग्जाम देने बोला। कुछ फिर जिनका एक्चुअली जेन्युइनली इस पे फ्यूचर डिपेंड करता है वो फिर नहीं नहीं आने दो ऐसे वैसे करके लिया उनको अंदर। तो ये सब प्रॉब्लम कैसा है कि this sets a bad press, मतलब तुम्हारा टोन ही फिर वो एग्जाम का वैसे नेगेटिव अप्रोच तुम्हारा चला जाता है कि अरे ऐसे स्टार्ट हुआ, अरे फिर तुम टेंशन में ही रहते हो एग्जाम के स्टार्टिंग से वो वो, तो ऐसे ना हो तो जाके जाओ साढ़े सात, पाँच दस मिनट में तुम्हारे फॉर्मेलिटीज खत्म होते हैं, वहां पे जाके सो जाओ एग्जाम सेंटर में, ठीक है। ऑब्वियसली आदत डालो, ऐसे मत करो कि सो गए तो एटलीस्ट फिर सुपरवाइजर को बोलो, या तुम इतना गहरी नींद में मत चले जाओ, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है, मेरे जेई के टाइम पे मेरे एक मतलब वन ऑफ my friends उसके साथ ये हुआ था कि वो बोला मैं सोता हूँ, सुपरवाइजर ने उठाया नहीं उसको, क्योंकि हर एक एग्जाम में जल्दी बुलाते हो, ठीक है, it's natural, अ, क्यों बुलाते वो पता नहीं, पर बुलाते हैं जल्दी। तो तुम पहुंच रहे हो, सोना नहीं, सो रहे हो तो सुपरवाइजर को बोलो, बट सुपरवाइजर पे अपन डिपेंडेंट नहीं रह सकते, चार पांच सुपरवाइजर को बोलो, ऑलराइट, क्योंकि क्या पता बाजू वाला लड़का उठाए नहीं उठाए उस पर गारंटी नहीं, पर सुपरवाइजर को बोल सकते हो। बट मेक श्योर कि इतनी गहरी नींद में जाना ही नहीं चाहिए तुमने, या सोई मत, सोई सोना ही नहीं चाहिए, ऑलराइट। मेक श्योर कि तुम्हारी नींद अच्छे से हुई है, but make sure you reach on time. फिर ये पानी का होता है जनरली क्या होता है कि तुम लोग, अ, लेके जाओगे कि सेलो की बॉटल में लेके गया, या जो भी तुम्हारी, अ, स्पोर्ट्स की वाटर बॉटल, नहीं ट्रांसपेरेंट बॉटल, बिस्लरी की बॉटल, उसमें भी फिर क्या बोलते हैं वो सेंटर्स में कि जो स्टिकर रहता है बिस्लरी का वो हटाओ, क्यों उसके अंदर तुम लोग कुछ कॉपी कर रहे हो। This is to prevent students from copying, ठीक है। आ, तो ट्रांसपेरेंट बॉटल में लेके जाओ, इट्स नॉट नेसेसरी। कुछ कुछ सेंटर्स में वो बोलते हैं कि नहीं तुम लोग लेके जा सकते हो कोई भी बॉटल। हमारे सेंटर में एक टेबल पे वो सब मतलब वेरीफाई कर रहे थे डॉक्यूमेंट्स वगैरह वगैरह। एक टेबल पे जो सुपरवाइजर्स थे वो सिर्फ देखने के लिए थे कि क्या बच्चे कैसे बिहेव कर रहे हैं, हाँ अच्छा ये बॉटल के पास बार बार देख रहे हैं, तू लेके आ बॉटल इधर, ऐसे भी थे, ठीक है। तो make sure you take a transparent bottle, be better be safe than sorry, ठीक है। ऐसे ना हो कि तुमको पानी पीने की आदत है, बीच बीच में पानी नहीं लेके जाने दे रहे, उधर से फिर पैनिक चालू कि पैनिक मोड में मैं चला गया, ठीक है। तो वो सब नहीं होना चाहिए। तो take take your water in a transparent bottle. Snickers या चॉकलेट्स लेके जा सकते हो, ठीक है। बीच में भूख लगी और ढाई घंटे का पेपर है, उसमें भी डेढ़ घंटा पहले बुला रहे हैं, ठीक है। तो उसमें भी ट्रैवलिंग को तुमको सेंटर तक पहुँचने के लिए टाइम लगने वाला है, उसके पहले भी तुमको रेडी होने के लिए उठना है, ठीक है। तो ये सब फैक्टर इन करोगे ना तो छः घंटा चला जाएगा तुम्हारा एग्जाम में, ऑलराइट। तो जाहिर सी बात है, नेचुरल है, भूख लग सकती है, तो स्नीकर्स, एक हाथ स्नीकर्स, एक हाथ कैडबरी, कुछ तुम लेके जा सकते हो, ठीक है। कैरी करो, वहां पे खा लो, डाल दो, इट्स ओके, ठीक है, इट्स ओके। उन्होंने बोला obviously then there might be a few centres, होता ही है, नहीं अलाउड नहीं है तो ऑप्शन नहीं, फिर उधर ही खा लो बाहर ही, फिर अंदर चले जाओ, वैसे कर सकते हो, ऑलराइट। बट कैरी करो, आ, आ, देखो मतलब तुमको आदत है तो कैरी करो, नहीं आदत रहेगा तो फोर्सफुली मतलब जबरदस्ती मत लेके जाओ। बायोलॉजिकल क्लॉक यहाँ वहां नहीं होना चाहिए तुम्हारा। अभी जो भी स्लॉट में तुम्हारी एग्जाम होने वाली सब कुछ उसके इर्द गिर्द अभी घूमना चाहिए। तुम्हारी पूरी हैबिट्स तुम अभी ये हफ्ते के लिए या जब भी मतलब जितने भी दिन बचे तुम्हारे एग्जाम के लिए, चेंज चेंज योर हैबिट्स, ठीक है। ऑलराइट, अभी coming to the important point कि एग्जाम सेंटर में क्या होता है या अलग-अलग एग्जाम सेंटर्स में क्या-क्या चीजें होती है, तो वो क्या है, सबसे पहला पॉइंट सब इंपॉर्टेंट है कि कंफर्टेबल कपड़े पहन के जाओ, ठीक है। वहां पे इतनी देर बैठना है तो ऐसे ना हो, ऐसे मत करो अरे मेरे एग्जाम के लिए नए कपड़े खरीदे हैं, ठीक है, तुमको पता ही नहीं वो कपड़े कंफर्टेबल है, ऐसे कपड़े that you are use to, ठीक है। अभी क्योंकि गर्मी का भी सीजन है, ऑलराइट, तो उस हिसाब से प्लान करो। कभी-कभी सेंटर में एसी फुल ब्लास्ट पे होता है, एकदम मिनिमम स्पीड, फैन का स्पीड सबसे हाई जो भी है, तो जैकेट भी कैरी कर सकते हो, ठीक है, तुम्हारे बैकपैक में। और बैकपैक बाहर रखने बोलते, पर जैकेट अरे मेरे को ठंडी बज रही, लेके जा सकते हो अंदर। मेक श्योर कि कंफर्टेबल कपड़े पहनो। सेकेंड है, अभी क्या आदत डालो तुम लोग, क्या होता है कि बहुत बार है ना सुपरवाइजर्स ऐसे मिल जाते हैं तुम्हें कि वो बहुत बड़बड़ करते कंटिन्यूअसली, उनको समझता ही नहीं कि एग्जाम चालू है। तो थोड़ा बहुत क्या करो, अभी आदत डाल दो, जरूरी नहीं हर जगह होगा पर होता है ऐसा।
तो बाजू के रूम में मम्मी पापा भाई बहन डा उनको बोलो कि थोड़े से ये आवाज़ में बातें करो या ये लेवल पे टीवी लगाओ, तो मतलब वो बातों के इसमें भी तुम एग्जाम सॉल्व कर पा रहे हो क्या, देखो आदत डालो। तीसरा मतलब जो दो सिस्टम्स होते हैं, जैसे ये कंप्यूटर है अपना, दोनों में ना गैप बहुत कम रहता है, ठीक है, बहुत मतलब पैर फैला के बैठ नहीं सकते हो, ठीक है, एकदम कंस्ट्रिक्टेड स्पेस रहता है। तो वहाँ पे क्या हुआ था, ऐसे कार्डबोर्ड का उन्होंने कटआउट रखा था कि एक दूसरे को एक दूसरे का सिस्टम ना देखे। तो मैंने बस फिर आ, मतलब ये कार्डबोर्ड थोड़ा मूव किया था कि मेरे को थोड़ी सी ज़्यादा जगह मिले ऐसा, ठीक है। तो वो सब देखो, यू हैव टू मतलब खुद का ही सोचो ऑब्वियसली, ऐसे नहीं अरे फिर उसका क्या होगा, तुम्हारा देखो, तुम्हारा future is in your hands. उसको लगा कि अरे मेरे को कम जगह मिल रही, तो obviously that person is also मतलब सेल्फ सफिशिएंट, वो बताएगा कि अरे भाई तू या बहन कि मेरे एरिया में तो take your like move your जो भी पार्टीशन है तुम्हारे एरिया में। ऑलराइट, देन हाँ, तो ये बहुत हो रहा था कि सिस्टम हैंग हो रहा था, ठीक है, कि सिस्टम हैंग हो रहा था, बट इसमें पैनिक नहीं होना है। सिस्टम हैंग हुआ ना, बस make sure you raise your hand, ठीक है, कि मेरा सिस्टम बंद पकड़ा वगैरह वगैरह वगैरह, तो वो वापस से चालू करके देते या तुम्हें दूसरे सिस्टम पे लेके जाते हैं। ये मेरे साथ दो बार हुआ था पिछले साल, तो टोटल मेरा 25 टू 30 सेकेंड गया फर्स्ट टाइम, 25 टू 30 सेकेंड गया सेकेंड टाइम, बट हर ये 25 टू 30 सेकेंड के प्रॉब्लम के बाद उन्होंने मेरे सिस्टम में ऑटोमेटिकली चार मिनट ऐड कर दिए थे, ठीक है। तो मेरे को ये फायदेमंद था ऑब्वियसली अगर मैं सीरियसली देता तो, बट दोनों बार चार चार मिनट ऐड हुए, मतलब मेरा इफेक्टिवली एक से डेढ़ मिनट मैक्स गया, पर मेरे को एट मिनट एक्स्ट्रा मिल गए थे, तो वो मैनेज करते हैं। बस मेक श्योर कि as soon as you face the problem raise your hands, let the supervisor know कि ऐसे ऐसे हो रहा है, ऐसे ना हो कि अरे मैं ट्राई करके देखता हूँ, उसमें तुमने टेस्ट ही बंद कर दिया, कुछ अजीब वे में तुमने सबमिट ही कर दिया, तो वैसे नहीं होना चाहिए, ठीक है। Let the supervisors know, alright. तो वो ज़रूरी है। प्लस रफ शीट का, जैसे मैंने बोला कि रफ शीट कभी-कभी फिर वो प्रॉब्लम हो सकता है कि कोई सेंटर में दे रही नहीं रफ शीट, तो जैसे मैंने तुम्हें ट्रिक बताई वो। प्लस कभी-कभी ये ज़रूरी नहीं है सॉक्स का देखो कि सॉक्स पहनने की नहीं, क्या होता है कि एसी जैसे मैंने बोला कि फुल ब्लास्ट पे रहता है और नीचे कैसे फिर टाइल्स रहती है, टाइल्स ठंडी हो जाती है, ऑलराइट। और कुछ में भी फिर कुछ कुछ डेस्क पे लेज भी नहीं रहता है पैर रखने के लिए, लकड़ी का लेज रहेगा तो वो भी ठंडा हो जाता है, ठीक है। तो अनकंफर्टेबल अपन सिचुएशन में होना ही नहीं चाहिए, एग्जाम है, इस पे अपना फ्यूचर डिपेंडेंट है, तो be as comfortable as possible. Socks पहन के जाओ, निकालने बोला तो निकालो, या बोलो कि ठंडे है उसमें, उनको निकाल के दिखाओ अरे कुछ भी नहीं उसमें, पहनने दो, कुछ कॉपी नहीं कुछ नहीं ऐसा, ठीक है। तो सॉक्स पहन सकते हो, ऑलराइट। इसके अलावा और कुछ नहीं, there will be no other surprises. जो मैंने बोला है वो एक्चुअली सरप्राइजेस है, वो हो चुका है लाइफ में लोगों के या मेरे भी, तो make sure you implement whatever I have told you, make changes to your strategy according to this. वहाँ पे जो प्रॉब्लम्स होएगे ना, you have to be on your toes, you have to, मतलब तुम्हारा top of the mind attitude या think, be quick on your feet, ठीक है। तो प्रेजेंस ऑफ माइंड होना जरूरी है। कुछ भी आया नया आया, लाइक एक्सपेक्ट सरप्राइजेस, सीईटी है वो, ऑलराइट। तो कुछ भी हुआ नया तो पैनिक नहीं होना है, but at the same time ऐसे भी, अ, एकदम ओवर कॉन्फिडेंट भी मत रहो, be in your zone. So वही डिस्कस करना था गाइज ये वीडियो में। कुछ भी डाउट्स रह गए as usual ask them in the comment section below. Before closing the video कुछ, uh, रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट चीजें, let me go to that. Before going to the revision part, uh, 2025 के सारे bundles are now officially live. 2024 के एंड में जैसे जो एग्जाम्स होते हैं, uh, BET और NMAT, BET और SNAP, BET और CAT, जो भी एग्जाम हो गए उसके भी सारे bundles are live. Before enrolling for any of the Bodhi Tree's bundles, do check out the trial lessons. Trial lessons के सिवा कोई भी बंडल को एनरोल नहीं करना है। Uh, the link is in the description box. Again, तहे दिल से we are very happy कि तुमने जो हमको हाइपर बूस्ट के लिए ट्रेमेंडस रिस्पॉन्स दिया, so we are very happy for that also, and I am, uh, hoping कि we were able to fulfill whatever you were looking for, because we found out that कि there were students की 35-40 मार्क्स से उनका मॉक का स्कोर इंप्रूव हुआ है in that one particular month, uh, that we had with you guys, ठीक है, कि फेब का पूरा मंथ, uh, पूरे सेशंस में अपना एक महीने में इतना इंप्रूव कर पाए हम लोग, ठीक है, in the short duration. So we are very happy for that, uh, and we hope कि नेक्स्ट ईयर भी हमारे साथ हाइपर बूस्ट के लिए you guys will be able to join. And obviously देखो एक महीने में हम लोगों ने तुम्हारा स्कोर इतना इंप्रूव किया है, एक साल में कितना कर सकते हैं। ऑलराइट, uh, अग्नि परीक्षा देते रहो as usual every week 2 to 3 P M every last, मतलब every Sunday and every last Sunday 3 to 4 P M में मंथली क्विज भी होती है, 2 टू 3 पी एम में वीकली क्विज होती है। बोधि विजन शीट सबको देखना है, जिन्होंने क्वांट्स पढ़ा नहीं उनके लिए भी अच्छा है, जिन्होंने पढ़ा है उनके लिए रिवीजन के लिए अच्छा है, इसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। That's it for this video guys. If you have liked the video, don't forget to click on the like button, share करो, subscribe to the Bodhi Tree channel, don't forget to click on the bell icon to get notifications, ठीक है, ताकि जब भी हम लोग ऐसे यूजफुल, हम लोग यूजफुल वीडियोस ही डालते, फालतू वीडियोस टाइम पास नहीं करेंगे तुम्हारा, but don't, uh, forget to click on the bell icon ताकि नोटिफिकेशन मिले। टेलीग्राम ग्रुप एंड चैनल पे प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस है, quants, L R, verbal, verbal में भी आरसीज, आरसीज के बाद वोकैब शीट्स है, करंट अफेयर्स की क्विजेस है, सब कुछ है टेलीग्राम ग्रुप एंड चैनल पे। इंस्टाग्राम पे डेली बेसिस पे डेली न्यूज एनालिसिस डालते हैं, करंट अफेयर्स क्विज टेलीग्राम पे डेली न्यूज एनालिसिस, सी मैट आएगा तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। यूट्यूब पे तो ऐसे वीडियोस लेके आते हैं, तो don't forget to click on the like button, share button, subscribe to the Bodhi Tree channel, notification bell icon, ठीक है, ताकि वी आल्सो गेट एनकरेज, अरे नहीं देख रहे बच्चे ऐसा। ऑलराइट, कुछ भी डाउट्स रह गए at this stage, don't forget to ask them in the comment section below. That's it for this video guys, thank you and see you in the next video.